देखिए, समाकलन की शुरुआत तो मैंने कर ही दिया है, तो शुरुआत से जो लोग रहेंगे उनको पूरा फ़ायदा मिलेगा, और जो लोग बाद में आएंगे उनका कुछ छूट जाएगा तो वे लोग इरिटेट हो जाएंगे। तो मैं नहीं चाहता कि आप में से कोई बच्चा इरिटेशन झेले। तो कहने का मतलब शुरुआत से रहिए, और अगर नहीं इरिटेट होना चाहते हैं तो इस फ़ोन नंबर पर कॉल करिएगा, आपको शुरू से सारी वीडियो मिल जाएंगे। बस थोड़ा सा चार्ज लग सकता है, लेकिन चार्ज की कोई बात नहीं है। अगर आपको समझ में आए तो आपके लिए लाखों रुपए का फ़ायदा है, आपको समझ में नहीं आए तो आपके लिए लाखों रुपए का नुकसान भी है। ठीक है, तो एक बार कॉल करिएगा, संपर्क कीजिएगा। चलिए, आज का सवाल एकदम खोदा पहाड़ निकले चूहिया जैसा है। देखिए, tan inverse x plus cot inverse x बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर। देखो चला, tan inverse x plus cot inverse x बटे one plus x square d x, इसी का समाकलन करना है। क्या करना है? समाकलन करना है। ठीक है, तो भाई घबराना मत, मेरे पास आए हो तो समझ के जाओगे, इस बात की मैं पुष्टि करता हूँ, गारंटी लेता हूँ। अब देखो कैसे, ये जो ऊपर वाला लिखा है ना, ये ऊपर वाला जिसको मैंने घेर दिया, इस प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन दूसरा चैप्टर अगर आपने कभी पढ़ा होगा तो उसी का ये क्या है, यह सूत्र है। क्या सूत्र होता है बताता हूँ। Tan inverse x plus cot inverse x बराबर सूत्र होता है पाई बाई टू। बस बाबू इतना सा बात अगर आपको याद रहेगा ना, इतना सा, तो आप ये समाकलन का सवाल एकदम आसानी से कर लोगे। देखिए कैसे, ऊपर वाले का मान क्या हो गया पाई बाई टू, और नीचे वन प्लस एक्स स्क्वायर है डी एक्स है। पाई बाई टू क्या होता है, अचर पद होता है, एकदम बाहर कर दीजिए ऐसे, तो यहाँ टू पूरा पूरा हट गया तो वन बचेगा, वन बटे one plus x square d x. जरा इसको देखो, जरा इसको देखो भाई, इसका समाकलन सूत्र होता है one upon one plus x square d x, ठीक है, इसका होता है टेन इनवर्स एक्स।
ठीक है, बस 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 बस। One upon one plus x square d x बराबर क्या होता है? टेन इनवर्स एक्स। बस इस सवाल में मात्र दो गो सूत्र का इस्तेमाल हुआ है। अगर आपको ये दोनों सूत्र याद नहीं रहते तो आप ये सवाल नहीं कर पाते। तो सूत्रों को भी याद करना मैं सिखाऊंगा, सूत्र सारे कहाँ मिलेंगे मैं आपको दूंगा, बस मेरे साथ लगे रहिए। तो ये क्या हो गया, पाई बाई टू और tan inverse x plus c, ये हो गया आपका आंसर। देखा आपने, देखने से लग रहा था ये सवाल बड़ा भयानक जाएगा, लेकिन एक दो तीन ही लाइन में ख़त्म। तीन लाइन में इस सवाल का हाल बेहाल हो गया और आपको भी अच्छा लग रहा होगा। अब मैं आपको अगला सवाल बताता हूँ भाई। अब मैं आपको चार नंबर में पूछे जाने वाले सवाल बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो चार नंबर की तैयारी करोगे ना, मेरे से करोगे तो ज़रूर तैयार होगा यार। देखो सवाल इस तरीके से है, cos two x minus cos two alpha upon cos x minus cos alpha. इसी का आपको इंटीग्रेशन करना है, समाकलन करना है। बस मेरी बात सुनते जाओ सुनते जाओ, तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी, समझ में आएगा, ये मेरा वादा है। और समाकलन का मेरा ढाई घंटे का अगर वीडियो देखना चाहते हो तो यूट्यूब के अंदर सर्च कर देना S A M A K A L A N, A A A चार बार ए लगा है। समाकलन सर्च करिए लिख के चार बार ए लगाइए, S A M A K A L A N, बस। तो मेरी ढाई घंटे की वीडियो आएगी। मेरी मूवी बनी है, मैंने समाकलन पर पिक्चर बनाया, फिल्म बनाया है आपके लिए, तो ये फिल्म ज़रूर देखिएगा, बस यही सर्च करके आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये देखो, ध्यान से देखो, ध्यान से इसका फार्मूला लगाइए। इसका फार्मूला होता है two cos square x minus one minus <coughs> इसका भी <coughs> इसका हो जाएगा two cos square alpha minus one, बटा के नीचे जो है वैसे ही रहेगा, कोई छेड़छाड़ नहीं, कोई परिवर्तन नहीं, ठीक है भाई। आपको समझ में आया? इसका सूत्र यहाँ से यहाँ तक है और ये माइनस चिन्ह ये वाला है, इसका सूत्र यहाँ से यहाँ तक है। ब्रैकेट में क्यों लिखा हूँ? क्योंकि शुरुआत में माइनस चिन्ह जब रहेगा तो ब्रैकेट में लिखना चाहिए, नहीं तो गलती होगा, ठीक है। आगे देखिए, Two cos square x minus one जैसे है वैसे रहने दीजिए। अब ये ब्रैकेट खोलेंगे आप तो ये माइनस होगा और ये प्लस होगा, तो minus two cos square alpha plus one, बटा के नीचे वाले में कोई चेंज नहीं करेंगे आप, ठीक है। अच्छा, अब क्या होगा, ये माइनस वन और ये प्लस वन कट गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो दो है, यहाँ भी दो है, दो कॉमन ले लो तो क्या बचा आपका, cos square x minus cos square alpha. इसके कॉमन दो हुआ तो ये बचा अंदर, इसमें से ये कॉमन हुआ तो ये बचा अंदर, बटा के नीचे cos x minus cos alpha और ये डी एक्स। यहाँ तक क्लियर हुआ, कोई परेशानी? भाई आराम से पढ़ो, दस सवाल की जगह दो सवाल पढ़ो, लेकिन यहाँ पे और यहाँ पे दोनों जगह पे सेट होना चाहिए। अगर दोनों जगह सेट हो गया ना तो बात कुछ अलग है, और बीस सवाल पढ़ लो सेट नहीं होगा तो बर्बादी ही बर्बादी है, ठीक है। अब बगल में मैं इसके आगे लिखता हूँ, ध्यान से देखिए। इंटीग्रेशन का सिंबल लगाइए, बराबर चिन्ह लगाइए, टू रहने दीजिए ऐसे। A square minus B square का फार्मूला होता है A square minus B square बराबर एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, दूसरे में ए माइनस बी। एक अच्छा छः सात में आजकल पढ़ाया जा रहा है। तो एक ब्रैकेट में cos x plus sine alpha, दूसरे ब्रैकेट में cos x minus sine alpha, बटा के नीचे cos x minus cos alpha. ओ साइन मैंने लिख दिया, मेरे से मिस्टेक हो गया, cos x plus cos alpha लिखना चाहिए। देखिए मैं इसे थोड़ा सा इरेज करता हूँ, ठीक है, ध्यान दीजिए। Cos x plus cos alpha भूल गया था मैं, और फिर cos x minus cos alpha बटा के नीचे cos x plus cos alpha. यहाँ प्लस है माइनस है पता चल जाता है। देखिए यहाँ माइनस है, माइनस है, माइनस है, तो यहाँ भी क्या रहेगा, माइनस। और ये जो मिस्टेक मैं कर रहा हूँ ना, ये जो मिस्टेक मैं कर रहा हूँ, ये मिस्टेक स्टूडेंट ज़्यादा करते हैं, कई बार करते हैं, ओवर कॉन्फिडेंस में करते हैं और एग्ज़ाम दे के घर पे आते हैं पूरा फुल कॉन्फिडेंस में कहते हैं कि मैंने मैथ के पेपर में पंचानवे छियानवे नंबर का एकदम पक्का पक्का किया है, एक भी नंबर कटेगा नहीं। लेकिन उस पक्का में ये कच्चा काम भी हो जाता है।
और एग्जामिनर जो जांच करने वाला उसकी निगाहें हैं इतनी तीव्र हैं, इतना फास्ट है कि वो मिस्टेक कर ही नहीं सकता। वो हर जगह से आपकी मिस्टेक को पकड़ लेगा और नंबर घटा के मिल जाएगा आपको, तो आप कहोगे मेरे साथ अन्याय हुआ। दुनिया के सबसे सच्चे आप रहोगे और बाकी दुनिया झूठी हो जाएगी आपके साथ। <laughs> तो इस नाते इन सब चीज़ों में ध्यान देना बेटा, हाँ ध्यान दीजिए। अब इसका और इसका दोनों लोगों का कनेक्शन ख़त्म। ये वाला ब्रैकेट और ये वाला ब्रैकेट सेम है, इस नाते ऊपर नीचे कट जाएगा, बचेगा सिर्फ ये और बाहर में टू, ठीक है। ऐसे बचा आपका क्या, cos x plus cos alpha into d x. अब क्या होगा, कास एक्स का समाकलन। अभी तक मैंने क्या किया, यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक, ये क्लास इलेवेंथ का त्रिकोणमिति सॉल्व किया मैंने। अब कहोगे गुरुदेव कक्षा ग्यारह में तो मैं पढ़ा ही नहीं हूँ, खूब घूमा हूँ, खूब मौज किया हूँ। तो जो क्लास इलेवेंथ में नहीं पढ़े होंगे उनको तकलीफ़ों के साथ समझना पड़ेगा, और जो क्लास इलेवेंथ में भी मन से पढ़े होंगे ना वो आज खुश हो रहे होंगे, आ क्या बात है गुरु तो मुझे आता है। हाँ, तो कास एक्स का समाकलन क्या होगा, प्लस में साइन एक्स, और कास अल्फा का समाकलन होगा ही नहीं क्योंकि ये अचर पद है। तो यहाँ इसके आसपास कौन छुपा है, वन छिपा है, वन, तो वन का समाकलन कर दीजिए, ठीक है। वन का समाकलन क्या हो जाएगा, एक्स, और कास अल्फा पीछे लिख दीजिए, ठीक है, और प्लस में से ये हो गया आपका आंसर। ये आपका आंसर हो गया एकदम मस्त वाला। कोई दिक्कत परेशानी होगी तो मुझे फ़ोन करना, मैंने फ़ोन नंबर शुरू में दिया है, दिया है ना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.